bollywood के बादशाह, इस सदी के महानायक Amitabh Bachchan को नहीं लगता कि उनकी कहानी किसी सफलता की कहानी है। एक इंटरव्यू के दौरान अमित जी ने कहा कि मेरी कहानी कोई सफलता की कहानी नहीं है, बस मेरी किस्मत ने साथ दिया जो आज तक दे रही है। आइए जानते हैं Amitabh Bachchan की सफलता की कहानी। bollywood की दुनिया में उनका अपना पहला कदम रखते ही असफलता का लंबा दौर चला। Amitabh Bachchan ने अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर से की। उनकी पहली फिल्म सात हिंदुस्तानी bollywood में एंट्री मारी, जिसके लिए उन्हें पाँच हजार रुपए मिले थे। बुरी तरह से फ्लॉप हो गई, लेकिन ये फ्लॉप होने का सिलसिला यहीं खत्म नहीं हुआ दोस्तों। एक के बाद एक उनकी कई फिल्में लगातार फ्लॉप हुई, लेकिन उन्होंने फिर भी हार नहीं मानी, पूरी जिद के साथ जिंदगी से लड़ते रहे। इस फिल्म के बाद अमिताभ जी की लगातार बारह फिल्में फ्लॉप रहीं। फिर फिल्म निर्माता प्रकाश मेहरा ने उन्हें वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में आई जंजीर फिल्म के लिए चुना। फिल्म इतनी हिट हुई कि उनकी लोकप्रियता भी बढ़ती गई। उनकी बारह फ्लॉप फिल्मों के नाम हैं सात हिंदुस्तानी, प्यार की कहानी, परवाना, रेशमा और शेरा, गुड्डी, पिया का घर, संजोग, बॉम्बे टू गोवा, बंसी बिरजू, रास्ते का पत्थर, गरम मसाला। फ्लॉप फिल्मों के बाद जंजीर के ब्लॉकबस्टर से उनकी सफलता की कहानी शुरू हो गई। फिर उसके बाद कभी उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा, जिन्हें इस सदी के महानायक, बिग बी, शहंशाह जैसे नामों से जाना जाता है। आइए जानते हैं अमित जी की पर्सनल लाइफ के बारे में भी। bollywood के महानायक Amitabh Bachchan और ब्यूटी क्वीन रेखा की Love Story के बारे में तो सभी जानते हैं। फिल्मी गलियों में एक दौर ऐसा भी था जब Amitabh Bachchan और रेखा की जोड़ी को bollywood की सबसे हॉट जोड़ी कहा जाता था। फिल्मों के दौरान दोनों लोगों की नजदीकियां बढ़ने लगी थी। अमिताभ ने तो कभी रेखा के संग प्यार को कबूल नहीं किया, लेकिन रेखा आज भी दिल ही दिल में उनको अपना मानती हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी दोस्तों कि अमित जी ने कभी भी रेखा जी को प्रपोज नहीं किया था, लेकिन रेखा जी ने अपने प्यार का इजहार कर दिया था जो अमित जी ने कबूल नहीं किया। उसी बीच रेखा bollywood के दिग्गज कलाकार ऋषि कपूर और अपनी करीबी दोस्त नीतू सिंह की शादी में सिंदूर लगाकर और मंगलसूत्र पहनकर पहुंच गई थी। कहा जाता है कि तब मीडिया में अफवाह फैल गई थी कि रेखा ने Amitabh Bachchan से शादी कर ली है। हालांकि कई अफवाहों के बाद रेखा ने एक इंटरव्यू में बताया था, उस शाम वह सीधे शूटिंग के सेट से कार्यक्रम में पहुंची थी और सिंदूर और मंगलसूत्र उनके किरदार का हिस्सा था और वे उसे उतारना भूल गई थी। दोनों लोगों में कुछ बातों को लेकर दूरियां बढ़ने लगी। समय के साथ दूर हो गई प्यारी सी जोड़ी। फिर अमित जी जया जी से मिले, उन्हें देखते ही प्यार में पड़ गए। जया जी भी अमित जी को पसंद करने लगी। फिर दोनों लोगों ने एक दूसरे से प्यार का इजहार किया। सन उन्नीस सौ तिहत्तर में दोनों लोगों ने शादी कर ली। इस शादी की वजह अमित जी ने केबीसी टीवी सीरियल के दौरान बताया कि जया जी के बाल बहुत लंबे और अच्छे थे, इसलिए अमित जी ने जया जी से शादी कर ली। बिग बी के दो बच्चे अभिषेक बच्चन और बेटी श्वेता बच्चन हैं। उनकी बहू विश्व सुंदरी ऐश्वर्या राय हैं। अमित जी के पिताजी एक लेखक थे जिनका नाम हरिवंश राय बच्चन था। अमित जी ने अभी तक कुल एक सौ बानवे फिल्मों में अभिनय किया है।
जैसा कि आप लोगों ने वीडियो के शुरू में देखा कि अमित जी ने कहा कि उनकी कहानी किसी सफलता की कहानी नहीं, बस ये तो किस्मत का खेल है। तो दोस्तों आप लोग ही बताइए कि क्या ये संघर्ष है या किस्मत, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।